आज की वीडियो में मैंने काशी फल की सब्ज़ी बनाई है। काशी फल का नाम तो आप सभी जानते होंगे, जैसे कि कद्दू, सीताफल, काशी फल और चकती। काशी फल को मैंने सबसे पहले धोया है, इसको मैं काटने से पहले ही धोना अच्छा समझती हूँ। और साथ में मैंने हरी प्याज भी ली है। हरी प्याज को मैंने बिना काटे ही धो लिया है और एक मूली है, इन सबको मैंने एक साथ धो लिया है। जब तक इनका पानी झड़ेगा उतनी ही देर में मैंने एक कप चाय बनाई है। तो थोड़ी सी चाय पहले इसकी बची हुई थी, उसमें मैंने थोड़ा सा अदरक और चाय की पत्ती और चीनी डाली है। बिना अदरक के चाय मेरी बनती नहीं है। और थोड़ा सा मैंने दूध डाल दिया है, चाय मेरी खोल गई है और छान के मैं चाय खुद पीऊँगी। चाय पीने के बाद थोड़ी सी एनर्जी आई और मैंने काम को फिर से शुरू कर दिया। ये छोटा सा पका हुआ काशी फल है, इसीलिए इसका काटना आसान नहीं है, बहुत ताकत लगाने के बाद ही कटा है। कच्चा काशी फल तो बहुत आसानी से कट जाता है। ये पीला और पका हुआ काशी फल है, इसके बीज पके हैं। सब्जी का कलर तो देखो कितना प्यारा कलर है और इसके बीज तो आप जानते हो हमारी सेहत के लिए कितने फ़ायदेमंद होते हैं। कद्दू के बीजों को हम मगज़ के बीज भी बोलते हैं। पीले कद्दू की सब्ज़ी तो आपने बहुत बनाई होगी, लेकिन आज मैं आपको अलग तरीके से बना के दिखाऊँगी। इस तरह से हम कद्दू को अपने मनपसंद टुकड़ों में काट लेंगे। जैसे आप महीन महीन काटना चाहो तो महीन महीन, या मोटे मोटे काटना चाहो तो मोटे मोटे, पर मैंने महीन महीन कद्दू को काटा है। कद्दू की सब्ज़ी को छौंकने के लिए सूखी प्याज का यूज़ करते हैं, लेकिन मैंने हरी प्याज का यूज़ किया है। कद्दू की सब्ज़ी में हरी प्याज डालने से उसका अलग ही फ्लेवर आता है और स्वाद तो कई गुना ही बढ़ जाता है। तो सब्ज़ी में डालने के लिए मैंने 250 ग्राम प्याज ली थी हरी वाली, और इसकी गांठें मैंने अलग से काट ली हैं और पत्तों को मैंने अलग से काट लिया है। इस तरह से इसमें डालने के लिए मैंने सारी तैयारी कर ली है। अदरक है, हरी मिर्ची है और हरी प्याज तो मैंने इस तरह से काट के रख ली है। तो इस तरह से मेरी वीडियो देखते देखते पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए, तो बहुत बढ़िया। सब्ज़ी छौंकने के लिए सारी तैयारियाँ करने के बाद बीच में ही फिर मैंने एक गिलास दूध गर्म किया और उसमें मैंने शहद डाला। कहते हैं कि सर्दियों में शहद खाना चाहिए। सब्ज़ी छौंकने के लिए मैंने गैस जलाई और कढ़ाई रखी और उसमें थोड़ा सा सरसों का तेल कुछ ज़्यादा ही पड़ गया तो सरसों का तेल मैंने निकाला, उसमें जीरा डाला और एक चम्मच डाली मेथी और कटी हुई प्याज डाली, दो तीन हरी मिर्ची और थोड़ा सा अदरक, सॉरी अदरक हम बाद में डालेंगे। अब डालेंगे हम एक चम्मच हल्दी और दो चम्मच सूखा धनिया। मसाले और प्याज को फिर से मिला देंगे, थोड़ा सा हल्का सा भून लेंगे। अब इसमें डालेंगे कटा हुआ कद्दू को अच्छे से मिक्स करने के बाद फिर से हम नमक डालेंगे और डालेंगे लाली मिर्ची, जितनी हम खाएं उतनी लाल मिर्ची डालेंगे।
अब फिर से मिला देंगे। अब प्लेट से ढक के रख कद्दू की सब्ज़ी को तो छौंक दिया। अब इसमें डालने के लिए हरा धनिया काटेंगे। धनिया को मैंने पहले साफ़ करके फिर धो लिया है। अब इसको भी मैंने काट लिया है। थोड़ा सा मोटा मोटा कटा है मेरे से। दो चार मिनट के बाद सब्ज़ी को पलट के देखेंगे कि सब की सब्ज़ी अध पकी है। अध पकी होने के बाद डालेंगे इसमें कटी हुई हरी प्याज। हरी प्याज की आल, हरी प्याज के पत्तों को अच्छे से मिला देंगे और फिर से ढक देंगे। इस सब्ज़ी को मैं दूसरी गैस पर ट्रांसफ़र कर दूँगी। अब मैं बनाऊँगी गर्मा गर्म रोटियाँ। तो रोटियों को मैंने फटाफट से बनाया। कभी कभी क्या होता है कि टाइम से खाना नहीं खाते तो मैं इस तरह से रोटियों को सेक के रख देती हूँ साथ साथ। दो चार रोटियों को सेकने के बाद दूसरे चूल्हे पर बन रही सब्ज़ी को मैंने फिर से अलट पलट किया है कि कहीं वो कढ़ाई में लग नहीं जाए। सारी रोटियाँ सेकने के बाद अब मैंने सब्ज़ी को चेक किया तो अब मैं डालूँगी इसमें आम का चूरा मतलब कि खटाई और थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर, कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। अब इनको अच्छे से अलट पलट कर देंगे और एक दो मिनट के लिए रख देंगे। अगर आपको दावत वाली और झन्नाटे वाली सब्ज़ी चाहिए तो इसमें गरम मसाला बढ़िया सा डालिए। अब कर देंगे गैस बंद। आप देखो हमारी सब्ज़ी कितनी बढ़िया बनी है। पके और पीले कद्दू की सब्ज़ी। गरम तवे पर ही मैंने जीरा और हींग डाली है। इनको मैं भून के रख हींग जीरे की बहुत ही मस्त वाली खुशबू आ रही है, सौंधी सौंधी। कद्दू की सब्ज़ी के साथ मैंने रायता बनाया है। तो मैंने रायता बनाने के लिए हींग जीरा भून लिया है तवे पर और थोड़ा सा दही था तो थोड़ी सी दही को मैंने एक भगोनी में पलट लिया रई से मैंने घुमा दिया है इसे। और फिर इसमें डालूँगी मैं बूंदी। थोड़ी सी बूंदी डालेंगे। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया और आधा पीस खीरे का है और दो तीन हरी मिर्ची हैं, थोड़ा सा काला नमक, चाहे तो हम लाल मिर्ची भी डाल सकते हैं। और हमने डाला है ये भुना हुआ जी हींग जीरा। अब इसे हम फिर से रई से घुमा देंगे और मठा को और सारे सामान को मिक्स कर देंगे। अब बन गया हमारा रंग बिरंगा बहुत बढ़िया खुशबू वाला हींग जीरे का रायता। रायता तो ऐसा बना है कि देखते ही हर किसी का खाने का मन करे आए। चलो अब थाली लगाते हैं खाने के लिए। तो इस तरह से मैंने पीले और पके हुए कद्दू की सब्ज़ी बनाई और हरे धनिए और बूंदी का बढ़िया वाला रायता बनाया। तो आपने देखा मैंने कद्दू की सब्ज़ी में हरे प्याज के आल, मेरा मतलब है हरे प्याज के पत्ते की सब्ज़ी कैसे बनाई। बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनती है। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।